नमस्कार, मैं दीपक स्वागत करता हूं आपका GYAN LEARNERS के इस यूट्यूब चैनल पर। और आज हम देखने वाले हैं एक्सरसाइज 6.2 का क्वेश्चन नंबर 5। ठीक है, तो देखिए क्वेश्चन नंबर 5 क्या कह रहा है, in given figure DE parallel to OQ। देखिए जो ये डीई है वो किसके पैरेलल है, OQ के पैरेलल है। क्लियर। एंड डीएफ किसके पैरेलल है, OR के। जो ये डीएफ है ये OR के पैरेलल है। तो सो that क्या कह रहा है, EF parallel to QR की जो EF है वो किसके पैरेलल है, QR के पैरेलल है। देखिए जो ये क्वेश्चन है इसमें दोनों थ्योरम आपकी यूज होंगी, एक तो थ्योरम नंबर आपकी 6.1 और थ्योरम नंबर 6.2, दोनों के दोनों थ्योरम इसमें यूज होने वाली हैं। और I hope आपको ये थ्योरम बढ़िया करके जो हमने पीछे वीडियो बना रखी है उसमें बढ़िया करके समझ में आई होंगी, तभी आप ये आगे क्वेश्चन कर पाएंगे। ठीक है, चलिए तो देखते हैं फिगर में ये ये दे रखा। तो गिवन में हम क्या लिखेंगे, गिवन में ये ट्रायंगल का नाम क्या है, पूरा पी क्यू आर है। ठीक है, इन ट्रायंगल पी क्यू आर ये दे रखा है और ये दिया हुआ है क्या कि डीई किसके पैरेलल है, ओ क्यू के पैरेलल है। एंड और भी दे रखा हमको कि डीएफ डीएफ <clears throat> किसके पैरेलल है आपका, ओ आर के पैरेलल है। क्लियर। टू प्रूफ क्या करना है हमको, ये करके लाना है कि ई एफ किसके पैरेलल है आपका, क्यू आर के पैरेलल है, ये आपको प्रूफ करके लाना है। क्लियर है। चलिए तो प्रूफ करते हैं इसको, है ना। तो इसको ले लेते हैं पहले कि डीई पैरेलल है किसके, ओ क्यू के। तो देखिए डीई किसके पैरेलल है, ओ क्यू के। तो ट्रायंगल का नाम क्या है इसका, पी ओ क्यू। तो इसमें लेंगे हम इन ट्रायंगल पी ओ क्यू में। ठीक है, चलिए क्या ले रहे हैं हम कि डीई किसके पैरेलल है, ओ क्यू के पैरेलल है। क्लियर है। ये मैंने सेपरेट पिक्चर बना रखा है इसके लिए ताकि आपको दिक्कत ना हो। देखिए कि डीई किसके पैरेलल है, ओ क्यू के पैरेलल है, यही है ना। देखिए डीई पैरेलल है ओ क्यू के। देखिए पी ओ क्यू इसी ट्रायंगल की बात कर रहा है। मैं सेपरेट क्यों बना रहा हूं देखो पिक्चर, ताकि आपको कंफ्यूज ना हो कि ये लाइन कहां जा रही है, लाइन कहां जा रही है। बिल्कुल सेपरेट है, जितनी बात कही गई उतनी बनाया कि डी पैरेलल है ओ क्यू के, डी किसके पैरेलल है, ओ क्यू के पैरेलल है। तो हमको बढ़िया तरीके से पता है कौन सी थ्योरम 6.1 से कि जब ये इसके क्या होती है, पैरेलल होती है, तो हमको पता है ये अपॉन ये इक्वल टू ये अपॉन ये हो जाता है, यानी कि पी डी अपॉन क्या हो जाएगा, डी ओ या ओ डी, जो भी आप बोलना चाहो, डी ओ इक्वल टू क्या हो जाएगा, P E, P E upon E Q. Clear है, ई क्यू हो जाएगा। ठीक है, इक्वेशन नंबर क्या मान लो, फर्स्ट मान लो। कहां से लिया देखिए हमने ये, बाय थ्योरम, ठीक है, Theorem 6.1 से, या इसको आप क्या भी बोलते हो, BPT बोलते हो, बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम। क्लियर है, ये हमने लिया, ये कहां पे था, गिवन में था, ये तो हमको दिया, तो हमने इसके अकॉर्डिंग इसको लिख लिया Theorem 6.1 के अकॉर्डिंग। चलिए अब दूसरा लेते हैं आपका, ये ले लिया हमने। अब इसको लेते हैं D F parallel to O R. देखो डी एफ किसके पैरेलल है, ओ आर के पैरेलल है। तो ये किस ट्रायंगल में हो रहा है, पी ओ आर वाले ट्रायंगल में हो रहा है। तो लिखेंगे हम यहाँ पे इन ट्रायंगल पी ओ आर, इस ट्रायंगल में ये काम हो रहा। तो यहाँ देखिए सेपरेट मैंने इसका ही बना रखा है, देखिए ये इसका पी ओ आर आपके लिए सेपरेट मैंने पिक्चर बना रखी है कि ये इसके पैरेलल है। तो सेम होगा इसमें भी P D upon D O equal to P F upon F R, ठीक है। क्या हो जाएगा सिंपली यहाँ पे भी ध्यान रखना कि हम इस ट्रायंगल में ले रहे हैं और यहाँ पे हमें क्या लेना है, मैंने कहा ये लेना है कि डी एफ किसके पैरेलल है आपका, ओ आर के पैरेलल है। तो यहां से भी आप समझ सकते हैं क्या, P D upon D O, ध्यान रखना पी डी अपॉन क्या ले रहे हैं हम लोग, डी ओ इक्वल टू किसके हो जाएगा, हमने कहा यहाँ पे देखिए P D upon D O equal to P F upon F R, यानी कि P F upon F R आपका हो जाएगा। इस पिक्चर को भी देख सकते हो या अगर आपको यही समझ में आ रहा है यहां से भी आप देख सकते हो क्या, ये अपॉन ये equal to P F upon F R, clear है। चलिए ये ले लिया हमने, कहां से, इक्वेशन नंबर टू मान लिया, और कहां से ले लिया, Theorem 6.2 से। आप इस तरह से लिख सकते हैं ब्रैकेट में इसके, ठीक है। क्या लिख सकते हैं कि बाय Theorem 6.1 या आप BPT लिख सकते हैं, क्लियर है। तो आप जरा ध्यान से देखिए, ये मैंने ले लिया पी एफ, ठीक है। आप जरा ध्यान से देखिए कि इन दोनों उसमें क्या लग रहा है आपको, देखिए इन दोनों उसमें क्या दिख रहा है आपको कि इनके लेफ्ट हैंड साइड क्या हो चुके हैं, इक्वल हो चुके हैं, इनके लेफ्ट हैंड साइड क्या हो चुके हैं, इक्वल। तो हम यहाँ पे बोल सकते हैं इस तरह से कि लेफ्ट हैंड साइड इक्वल है तो इनके राइट हैंड साइड भी क्या होंगे, इक्वल, यानी कि पीई अपॉन ई क्यू, ध्यान रखना क्या बोल रहे हैं हम, from equation first and equation second से बोल रहे हैं, ठीक है। P upon E Q equal to हो जाएगा आपका कितना, P F upon F R. ध्यान देना ये हमने ले लिया फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट और सेकंड से। दिख रहा होगा आपको जितने भी क्वेश्चन हो रहे हैं लगभग इसी तरह का सीक्वेंस उसमें चल रहा है, ठीक है। तो देखिए आप क्या करेंगे उसके बाद कि जब ये रेशो इक्वल आया, देखो ध्यान से देखना पीई अपॉन ई क्यू, देखिए ये देखिए यहाँ पे P E upon E Q ये अपॉन ये आ गया, इक्वल टू में क्या आ गया देखिए P F upon F R, equal to में आ गया P F upon F R. तो एज अ होल पिक्चर देखिए कि जब ये अपॉन ये इक्वल है ये अपॉन ये, तो ऑब्वियसली ये इसके क्या हो जाएगा, पैरेलल हो जाएगा। किस थ्योरम से, Theorem 6.2 से। देखिए 6.2 में नजर डालिए, ये 6.2 में करा चुका हूं कि A D upon D B equal to है ए ई अपॉन ई सी। देखिए गिवन में यही होता है Theorem 6.2 में, A D upon D B, A D upon D B equal to A E upon E C, A E upon E C. तो जब ऐसा होता तो हम क्या बोल सकते हैं कि ये इसके पैरेलल है। तो यहाँ पे भी कुछ आपको इसी तरह का अपीयरेंस दिख रहा है, P upon E Q equal to P F upon F R. तो हम ये इसके पैरेलल बोल सकते हैं, ठीक है। तो हमने बोल दिया कि हैंस या सो that कि जो ई एफ है वो किसके पैरेलल होगा, ई एफ पैरेलल हो जाएगा क्यू आर के, ठीक है। कहां से लिख रहे हैं हम, ये रीजन लिखना पड़ेगा आपको बाय थ्योरम कौन सी, 6.2 या 6.2 को हम क्या बोलते हैं, कन्वर्ज ऑफ BPT. क्या बोलते हैं, converge of theorem 6.1। Theorem 6.1 का उल्टा ही बोलते हैं या BPT का उल्टा भी इस थ्योरम को बोलते हैं, क्योंकि Theorem 6.1 कहती है कि ये होगा तो ये होगा, जबकि 6.2 कहती है कि ये होगा तो ये होगा, ठीक है। तो ये आपका क्या हो गया, प्रूफ्ड हमने बढ़िया तरीके से कर दिया, ठीक है। चलिए आ गया होगा आपको शायद समझ में। और अब आते हैं हम इसके क्वेश्चन नंबर 6 की ओर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 6 की ओर लगभग इसी तरह का आपको ये क्वेश्चन दिखेगा जो क्वेश्चन नंबर 6 है, ठीक है। तो देखते हैं, पढ़ते हैं ढंग से, ठीक है। चलिए, इन गिवन फिगर एक पिक्चर दे रखा है, A B and C are point on OP. देखिए आप पूरा पिक्चर देखिए बढ़िया करके पहले, तभी आपको क्लियर होगा। देखिए पी क्यू आर क्या हमारे पास पूरा एक पिक्चर है, ठीक है। यानी कि गिवन में हमको दे रखा है ट्रायंगल पी क्यू आर दे रखा है, क्लियर है। उसके बाद आप लिख सकते हैं कि क्या दिख रहा है हमें कि भाई ए बी एंड सी क्या दिख रहा है हमें, पॉइंट्स है, आर पॉइंट्स है। कहां कहां पर ये पॉइंट्स है, आर पॉइंट्स ऑन ओपी, देखिए ओपी पर है, और कहां पर है, ओ क्यू पे है एंड ओ आर पर है। ये सब आपने क्या लिख लिया, गिवन से लिख लिया, यहीं से उतारना, कोई रटना नहीं है, ठीक है। रेस्पेक्टफुली आप लिख सकते हैं पीछे, रेस्पेक्टफुली, क्लियर है, रेस्पेक्टफुली <clears throat> इस तरह से आप लिख सकते हैं। और सच that ये भी दे रखा देखिए कि ए बी किसके पैरेलल है, ए बी पैरेलल है पी क्यू के, एंड आगे भी दे रखा है कि ए सी किसके पैरेलल है, ए सी पैरेलल है पी आर के। ये सारा गिवन में लिखेंगे तो हमको प्रूफ क्या करना है, फिर टू प्रूफ में लिखेंगे B C parallel to Q R, ये आपको टू प्रूफ में लिखना है, यानी कि ये हमको लाना है आंसर में, ठीक है, कि हमको ये प्रूफ करके लाना है। गिवन में ये सारी चीजें हमने लिख दी हैं, ठीक है। चलिए ये पिक्चर है, देखिए ए, ए कहां पर है, देखिए ए यहां पर है, तो ए और दूसरा है बी, बी यहां पर है, फिर तीसरा क्या बोला उसने, सी पॉइंट, सी पॉइंट यहां पर है, आर पॉइंट्स ऑन ओपी, देखिए ये पूरी साइड क्या आपकी ओपी, देखिए ए पॉइंट कहां पर है, ए पॉइंट कहां पर है, ओपी पे है, क्लियर। बी कहां पर है, ओ क्यू पे, देखिए बी कहां पर आपका बी है, ओ क्यू पर है, क्लियर है। और सी आपका कहां पर है, ओ आर पर है, देखिए सी ओ आर पर है, क्लियर है आपका। इतना समझ में आ गया होगा पूरा क्वेश्चन। एंड सच that कि ए बी किसके पैरेलल है, देखिए ए बी किसके पैरेलल है? पी क्यू के पैरेलल है। दिख रहा होगा आपको ये इसके पैरेलल है। क्लियर है? और ए सी किसके पैरेलल है? ये ए सी है। ए सी किसके पैरेलल है? पी आर के पैरेलल है। और तो हमें क्या शो करना है फिर कि बी सी, बी सी ये वाला इसके पैरेलल है। भाई ये इसके पैरेलल है, ये इसके पैरेलल है, ये इसके पैरेलल है, तो प्रूफ क्या करना है कि ये इसके पैरेलल होगा। क्लियर है? चलिए तो हमको जो दो इंफॉर्मेशन मिलती हैं हर बार की तरह, जैसे पिछला क्वेश्चन किया था पांचवा सेम, इसको और इसको उठाएंगे। क्लियर? हम इन दोनों को उठाएंगे। क्या ये पहले लिखेंगे हम ए बी पैरेलल है किसके? पी क्यू के। कहां से लिखा हमने ये? गिवन से, ये हमको मालूम है। A B parallel to P Q. अब ध्यान देना ए बी पैरेलल है पी क्यू, तो ट्रायंगल का नाम कौन सा हो गया? पी ओ क्यू। हम एक्चुअली किस ट्रायंगल की बात कर रहे हैं? पी ओ क्यू की हम बात करेंगे। क्लियर है? इस ट्रायंगल की हम लोग बात कर रहे हैं, कौन सा? P O Q. तो जब ये इसके पैरेलल है तो Theorem 6.1 क्या कहती है कि ये वाली लाइन इन दो साइड को क्या करेगी? इक्वल रेशो में डिवाइड करेगी Theorem 6.1 के अकॉर्डिंग, यानी कि ओ ए अपॉन ए पी। ठीक है, क्या हो जाएगा? ओ ए अपॉन क्या हो जाएगा आपका? ए पी या पी ए, जो भी आप बोलना चाहें। ठीक है, A P, O A upon A P equal to हो जाएगा आपका क्या? O B, O B upon Q B या बी क्यू, जो भी आपको पसंद हो उस तरह से आप पढ़ सकते हैं। क्लियर है? ये हमने बोल दिया। ये कहां से लिखा हमने? ये लिखा हमने बाय Theorem 6.1 और BPT से हमने लिखा, बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम से ये चीज हमने लिखी। क्लियर है? चलिए अब दूसरा आते हैं हम लोग इस पे, AC parallel to AC parallel है किसके? पी आर के। क्लियर है? अच्छा, इस ट्रायंगल का नाम क्या है? अगर आप ट्रायंगल लेना चाहें तो ले लिए। कौन सा ट्रायंगल है? पी ओ आर की बात हम कर रहे हैं, इन ट्रायंगल पी ओ आर। देखिए मैं अलग से पिक्चर नहीं बना रहा हूं उसका, हालांकि कुछ प्रीवियस क्वेश्चन में मैंने बनाए, पीछे जितने भी क्वेश्चन थे एक दो वहां पे मैंने अलग से समझाया, आप, आपको शायद समझ में आने लग गया होगा कि मैं बोलना क्या चाह रहा हूं। यह Theorem 6.1 और 6.2 ही लग रही है, सब जगह आपको दिख गया होगा। क्लियर है? चलिए, तो ये इसके पैरेलल है, यानी कि AC parallel to P R है भाई। तो जब पैरेलल है तो इसका मतलब फिर से ये वाली साइड इन दो साइड को क्या करेगी? इक्वल रेशो में डिवाइड करेगी, यानी कि O A upon A P again होगा, क्या होगा? O A upon A P equal to क्या हो जाएगा? देखिए आपका इक्वल टू हो जाएगा O C upon C R. क्या हो जाएगा? O C upon C R हो जाएगा। ठीक है, ये होगा इक्वेशन नंबर 2। कहां से लिखा है हमने? बाय Theorem 6.1 और बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम से हमने ये लिखा। देखिए आप कोई भी चीज लिख रहे हैं ब्रैकेट में लिखना, उसको मेंशन करना जरूरी है कि आपने लिखा तो क्यों लिखा भाई इसको। ठीक है, तो हमको पता है ये कौन सी थ्योरम कहती है, 6.1 कहती है। अब जरा ध्यान देना, इन दोनों के देखिए लेफ्ट हैंड साइड के हो गए इक्वल हो गए। ठीक है, तो हम कह सकते हैं from equation first and equation कौन सी सेकंड से क्या दिख रहा है हमें कि इनके left hand side equal to इनके राइट हैंड साइड भी क्या होंगे, इक्वल होंगे, यानी कि O B upon Q B किसके इक्वल हो जाएगा, O C upon C R के इक्वल होना चाहिए। क्यों होना चाहिए, देखिए लेफ्ट हैंड साइड सेम है, इसका मतलब राइट हैंड भी सेम होंगे। क्लियर है, तो O B upon Q B equal to O C upon C R. अब जरा ध्यान से देखना क्या कह रहा है, देखिए O B upon B Q, देखिए या क्यू बी जो भी आपका, ठीक है, ध्यान से देखना, ये यहाँ पे पिक्चर भी देखिए, देखते रहिए। O B upon Q B, clear है, क्यू बी है या B Q equal to O C upon C R आ गया, ओ सी अपॉन सी आर। तो जब ये अपॉन ये इक्वल टू ये अपॉन ये आ जाए तो इसका मतलब ये इसके क्या होती है, पैरेलल होती है। तो हम लिख सकते हैं कि हैंस, हैंस क्या कि बी सी किसके पैरेलल है, क्यू आर के पैरेलल है। कौन, बी सी क्यू आर के पैरेलल। ये कौन सी थ्योरम कहती है हमको, भाई लिखना पड़ेगा आपको बाय थ्योरम सिक्स पॉइंट, शॉर्ट में लिख रहा हूं देखिए थ्योरम में, ठीक है, आप, आप पूरा लिख सकते हैं इस थ्योरम, ठीक है। 6.2 यानी कि कन्वर्ज ऑफ 6.1, ठीक है, तो ये पैरेलल होगा, तो ये आपका प्रूव्ड हो गया। क्लियर है, इस तरह से आपने ये क्वेश्चन भी कर लिया, 6 वाला क्वेश्चन भी आपने कर लिया। और आई होप आपको ये वीडियो भी आपको पसंद आई हो। अगर पसंद आई हो तो प्लीज हम हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और उसके बगल में जो नोटिफिकेशन का बेल है उसको जरूर प्रेस कीजिए ताकि हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। और शेयर और लाइक करना मत भूलिएगा। Thank you so much for watching this video.